વડાપ્રધાન નરેન્દ્ર મોદીએ શિયાળુ સત્ર પહેલા મીડિયા સાથે વાત કરી હતી. પીએમ મોદીએ આ દરમિયાન કહ્યું હતું કે બે હજાર ઓગણીસનું આ છેલ્લું સાંસદ સત્ર છે. રાજ્યસભાનું બસો પચાસમું સત્ર દરમિયાન છવ્વીસમી તારીખે આપણો બંધારણીય દિવસ છે. આપણા સંવિધાનને સિત્તેર વર્ષ થઈ ગયા છે.
नमस्कार साथियों, 2019 का ये आखिरी सत्र है और ये बहुत महत्वपूर्ण सत्र भी है क्योंकि राज्यसभा का ये 250वां सत्र है। 250 सत्रों की अपनी यात्रा का बहुत ही प्रेरक स्मृतियों के साथ राज्यसभा का 250वां सत्र प्रारंभ हो रहा है। उसी प्रकार से इसी सत्र के दरमियान 26 तारीख को हमारा संविधान दिवस है, जबकि हमारे संविधान के 70 साल हो रहे हैं। ये संविधान देश की एकता, अखंडता, भारत की विविधता, भारत के सौंदर्य को अपने में समेटे हुए है और देश के लिए वो एक चालक ऊर्जा शक्ति है। तो संविधान के 70 साल अपने आप में इस सदन के माध्यम से देशवासियों के लिए भी एक जागृति का अवसर बन सकता है। पिछले दिनों करीब-करीब सभी दल के नेताओं से मिलने का मौका मिला है और यह सत्र भी जैसे पिछली बार नई सरकार बनने के बाद सभी दलों के सहयोग के कारण, सभी माननीय सांसदों के सहयोग के कारण, हर किसी की सक्रिय सकारात्मक भूमिका के कारण गत सत्र अभूतपूर्व सिद्धियों से भरा हुआ था। और ये मुझे सार्वजनिक रूप से गर्व से कहना चाहिए कि ये सिद्धि सरकार की नहीं होती है, ये सिद्धि ट्रेजरी बेंच की नहीं होती है, ये सिद्धि पूरे सदन की होती है और सभी सांसद उसके हकदार होते हैं। और इसलिए मैं फिर एक बार सकारात्मक सक्रिय भूमिका के लिए सभी सांसदों का आभार व्यक्त करता हूं।
और आशा करता हूं ये सत्र भी देश के विकास की यात्रा को, देश को गति देने में, दुनिया जिस तेजी से आगे बढ़ रही है उसके साथ कदम मिलाने का सामर्थ्य हम हमारी संसद में भी प्रकट करें। हम सभी मुद्दों पर खुल करके चर्चा चाहते हैं। उत्तम से उत्तम बहस हो ये आवश्यक है। वाद हो, विवाद हो, संवाद हो, हर एक कोई अपनी बुद्धि शक्ति का प्रचुर मात्रा में उपयोग करें और सदन की चर्चा को समृद्ध बनाने में योगदान दें और उससे जो अमृत निकलता है वो देश के उज्जवल भविष्य के लिए काम आता है। तो इन सभी सांसदों को शुभकामनाएं देते हुए आप सबका भी बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं।